होस्पिटल मुरदवाद से लगतार तीसरे दिन गुड नियूस सुनने को मिली है रविवार को होस्पिटल से साथ और कोरोना पॉजिटिव मरीज दिस्चार्ज हुए है इसमें चार पॉजिटिव मरीज मुरदवाद और तीन संभल के रहने वाले हैं होस्पिटल से दिस्चार्ज हुए कोरोना पॉजिटिव मरीजों में मुरदवाद के मुगलपुरा का मैज 10 महीने का अब्दुल गनीवी है इस मासूम की दो बाल लगतार निगेटिव रिपोर्ट आने पर घड़ जाने की इजाजत मिल गई है इसके अलावा तीन वहिश्य ह कर दिए गए हैं होस्पिटल के नोडल अधिकारी डॉक्तर वीके सिंग ने बताया कि डिस्चार्ज हुए सभी लोगों को गढ़ जाने से पूर्व टीम्यों होस्पिटल के पैशाश्रिक अफसरों करम योद्धान डॉक्टर्स नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ ने फ दस मां के अब्दुल गनी के कोरोना बिनर होने पर ये बड़ी शिद्दत के साथ महसूस किया जा रहा है यदि कोई भी रोगी डॉक्टर्स और नर्सिंग स्टाफ के मुताविक इलाज करता है तो कोरोना जैसी महमारी को भी बड़ी असानी से हराया जा सकता है टीम्यों हो परीजों की सेवा में जुटे डॉक्टरों नर्सिंग स्टाफ पेरामेडिकल स्टाफ टेकिनिशन और साहिक स्टाफ के साथ साथ काउंसलर और उनके माता पिता को जाता है जोने दिमारी हो जिशान इनना को रखता हो और इंशालला सफ्टा गए सफीक आहमद बड़ी स्रेमपूर अना काट कोई परिसानी हमारे सामने नहीं आई आने में पोने में और अने में इसी भी बात कियानों कोई परिसानी नहीं है मैं कॉस्टिबर गुलामगाउस थाना नाक्षिनी को स्टीटिव परिसानी में बहां में कुछ पूर्णा संक्रमिर के संपर्क में आने से पोजिटिव आया गया और मेरा लोगों से यही कहना है कि कॉर्णा से ज़्यादा डरे नहीं घबराएं नहीं पोजिटिव आने को अपने आपको सामने आएं चुके नहीं इसको पूरा पूरा और यहां जो डॉक्तर स्टाफ का सारा बहुत ही बहतर है वह सारी अच्छी सुग्दा है कोई प्रॉबलम नहीं हुए हैं तो अच्छी स्ट्रीट्मेंट किया गया है और बहुत-बहुत थैंक्यू गया है